विकास कैसे होता है, जरा वो दिन याद कीजिए। तब विकास का दायरा क्या होता था, सोच क्या होती थी। और आज भी यहां 30, 35, 40, 50 साल के लोग हैं और उससे ऊपर के जो लोग हैं उनको सबको ये सब मालूम है। पहले कांग्रेस के जमाने में लोन मेले लगते थे, लोन मेले, और लोन मेले लगते थे, बाबू लोग आ जाते थे। सरकार चुनाव के पहले लोन मेले लगा लेती थी और फिर क्या करते थे लोन किस चीज का, वो कहते हैं हमारे आदिवासियों को, ऐसा करो, इतनी मुर्गी ले लो, इतना लोन मिल जाएगा आपको, इस मुर्गी के इतने अंडे होंगे, इतने अंडे बिकेंगे, इतनी फिर मुर्गी होगी, फिर इतने मुर्गी बढ़ेगी, फिर उसमें से इतने अंडे बनेंगे, फिर इतने बने। और वो हमारा आदिवासी भाई सोचता था कि ये तो बैंक का लोन ले लेना चाहिए, ये पैसे लेने चाहिए, भले कर्ज करना पड़े कर लेना चाहिए, लेकिन अब ये मुर्गी का काम करना चाहिए। और कड़कनाथ है तो फिर तो देखना ही क्या। वो बेचारा बड़े सपने लेकर के सोचता रहता है, इतनी मुर्गी ली, इतनी मुर्गी और बनेगी, इतने अंडे और चलेंगे, और कर्ज लेकर के मुर्गी लेकर के घर जाता था। बड़े बड़े सपने बुनता था, थोड़े इतने इतनी मुर्गी बेचेंगे तो इतना पैसा आएगा, फिर इतनी मुर्गी बेचेंगे इतना पैसा आएगा, फिर जमीन लेंगे, खेत लेंगे, घर लेंगे, साइकिल लेंगे, सोचता रहता था। हफ्ता ही नहीं होता था और गांव में बड़े बाबू आ जाते थे, लाल बत्ती वाली गाड़ी आ जाती थी और सब लोग गांव में आते थे। तो वो हमारा आदिवासी भाई सोचता था, अरे आओ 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 भाई, इतने दूर से आए हो साहब, बड़े दिन के बाद आए हो, आओ आओ बैठो बैठो। और आदिवासी आग्रह भी करता था कि आए हो तो रात को रुक जाइए। अब रात को रुक जाने का कह दिया तो बाबू रुक जाता था। अब मेरा आदिवासी मेहमान नवाजी में कभी पीछे नहीं रहता। वो सोचता है ये शहर के बाबू, लाल लाइट वाली गाड़ी वाले बाबू आए हैं, चलो मेहमान गति ठीक कर लें। तो अभी अभी तो लोन लिया है, लेकिन दो मुर्गी उसी रात को कड़कनाथ हो जाए उसका।
कर्ज वैसा की वैसा धरा रह जाए और बाबू को मालूम है कि उसने मुर्गी ली है, मेहमान उसी के बन जाते थे और वो कर्ज से कभी बाहर नहीं आता था। वो एक जमाना था, तौर तरीका था, हमने आकर के स्थिति बदल दी। हमने मुद्रा योजना ली नौजवानों को। हम कहते हैं ट्रैक्टर लो, टेम्पो लो, ट्रक लो, अपना कारखाना शुरू करो, अपनी दुकान शुरू करो, खेत लो, व्यापार करो, कुआं खोदो। हम उस दिशा में ले गए। उनके सोचने का तरीका मुर्गी और अंडे से बाहर नहीं निकल पाया। हमारे आदिवासियों का आजादी के इतने सालों के बाद भी भविष्य नहीं बदल पाए। और इसलिए भाइयों बहनों, हमने मुद्रा योजना के तहत आज देश के नौजवानों को अपने पैरों पर खड़े रहने की एक ताकत दी है, एक नया हौसला दिया है, नया विश्वास दिया है। पहले अगर उसको उसके पास संपत्ति नहीं है तो बैंक वाले लोन नहीं देते थे। घर गिरवी रखो तो लोन मिलेगा, खेत गिरवी रखो तो लोन मिलेगा। जिसके पास कुछ नहीं है वो क्या गिरवी रखेगा, वो क्या बताएगा? हमारी सरकार ने नियम बनाया कि मेरे आदिवासी भाई बहन, मेरे देश के नौजवान अगर मुद्रा योजना से लोन लेना चाहते हैं तो उनको कोई गारंटी देने की जरूरत नहीं है, बैंक से उनको लोन मिल जाएगा और वे अपना कारोबार आसानी से चला सकेंगे। भाइयों बहनों, हमने करीब 14 करोड़, यह आंकड़ा छोटा नहीं है, हिंदुस्तान में 25-27 करोड़ परिवार है, 14 करोड़ लोन बिना गारंटी हमने स्वीकृत की है और उसमें 70% वो लोग हैं जिनको पहली बार बैंक में से पैसा लेने का सौभाग्य मिला है और वो आज अपने पैरों पर खड़े हैं, अपने बलबूते पर काम कर रहे हैं और खुद तो कमा रहे हैं, इतना नहीं, गांव के एक आध दो छोरों को भी रोजी रोटी कमाने का अवसर दे रहे हैं।